फ्रीजा ने गोकु को सरपास कर दिया है वजीटा को भी इस बात का डर था पर अब वो सच हो गया है फ्रीजा का पोटेंशल सैयन से 50 गुना ज्यादा है और फ्रीजा ने सिफ 10 साल की ट्रेनिंग से एक नई फार्म अचीव कर लिया है जो कि गोकु और वजीटा से बहुत त प्राकतवर है वो एक तरह से बीरस के लेवल पर पहुत चुका है और उसका गोल गोकु और वजीटा को हराना नहीं है लगता है फ्रीजा बदल चुका है और उसके पास एक नया गोल है नैमिक सागा में फ्रीजा एक ऐसा करेक्टर था जो कि सैयन्स को खतम करना चाहता था एक टाइम पर वो सबसे ज़्यादा पावरफुल केरेक्टर था और अब वो टाइम वापस आ चुका है फ्रीजा पहले से बहुत बदल चुका है पहले वो किसी को भी जिन्दा नहीं छोड़ता था उसने सैयन्स के पूरे प्लैनेट को खतम कर दिया नैमिक सागा में वजी पर गोकु की सूपर सेयन्स फॉर्म उसकी फाइनल फॉर्म को भी सरपास कर देती है जब वो ठीक हुआ तो वो बिलकुल नॉर्मल नहीं था उसके बॉड़ी पार्स मशीन के हिस्से थे वो गोकु से खुद बदल लेना चाहता था अगर वो चाहता तो वो डायरेक्ट अर् डायरेक्ट बॉल सूपर में आता है जब वो अपनी इन दोनों हार के वज़े से ट्रेनिंग करने का सोचता है सिर्फ चार महीने की ट्रेनिंग से वो गोकु की गौड फॉर्म को सरपास कर देता है उससे पहले गोकु ने सैल के लिए ट्रेनिंग करी थी साथ साल लगातार अधर वर्ल्ड में ट्रेनिंग करी और सूपर सेंग गौड का रिचुवल भी किया पर उसको भी फ्रीजा अपने पुटेंशल से सरपास कर देता है जिसके बद वो हेल के अंदर ही अपनी फाम को मास्टर कर देता है टोर्नमेंट अफ पावर में फ्रीजा की हालत बहुत ख आरा सकता था कोई भी अल्टर एंस्टिंट के लेवल पर नहीं था गोकु को देखकर फ्रीजा भी शौक हो गया था पर ब्रॉली मूवी में वो एक और सेंस से मिलता है ब्रॉली मूवी के अंदर ब्रॉली फ्रीजा को एक घंटे तक मारता रहता है जिसके बद वो किमबर था जहां उसने दस साल ट्रेनिंग करी उसने पहले चार महीने की ट्रेनिंग से अपना पावर लेवल बहुत जादा बढ़ा लिया था मगर इस पाइंट पर फ्रीजा का गोल अलग है क्योंकि टोर्नमेंट में वो इतने सारे लोगों को देखता है जो कि उससे ज़् कमजोर है फ्रीजा के सामने क्योंकि फ्रीजा उन दोनों को सरपास करने के लिए ट्रेनिंग नहीं कर रहा था वो ट्रेनिंग कर रहा था गोजीटा ब्लू को सरपास करने के लिए और जरूर उसने सरपास कर दिया होगा पर क्या गोहान फ्रीजा से ज्यादा ताकतवर है त रेनोला आर्क और सूपर हीरो मूवी के बीच में एक बहुत बड़ा गैप है, उस गोकु के पास गोआं से ज़्यदा दागतवर फार्म होनी चाहिए, शायद ट्रू अल्टर एंशिंग मास्टर्ड, फ्रीजा अब वापस से मल्टी वर्स का सबसे स्टॉंगेस्ट मॉटल ब बैस की बॉडी इतनी तेजी से उसकी बची लाइफ को लेती है कि वो खतम हो जाता है, और गोकु ये सैट से खड़ाओकर देख रहा होता है, वजीटा और गोकु का सबसे बड़ा डर सच हो जाता है, हम उन दोनों के फेस पर डर को देख सकते हैं, फिर फ्रीजा उन दोनो को अपनी नई फार्म दिखाता है ब्लैक फ्रीजा और अगले ही सेकंड वो वजीटा और गोकु को एक ही शाट में खतम कर देता है बिलकुल उसी तरह जब रैड़िट्स ने गोकु को मारा था इस बारी दोनों ट्रू अल्टर एंसिंट गोकु और अल्टर एगो वजीटा कुछ नहीं कर पाते ये करने के बद फ्रीजा उननों को छोड़ देता है जैसे उसके पास कुछ और करने के लिए है अगर कोई है जो कि फ्रीजा के रास्ते में आ रहा है तो वो होगा बीरस और फ्रीजा का नेक्स टारगेट भी बीरस हो सकता है क्योंकि ड्रैगन मॉल सूपर सूपर हीरो फ्यूचर में सेट है बीरस के प्लैनेट पर हमें ब्रॉली दिखता है शायद वो ब्रॉली को फ्रीजा से बचा रहे हो पर वीस ये भी बोलता है कि फ्रीजा से ज़्याद थाकतर वारियर यूनिवर्स में है इसका मतलब आगे बहुत कुछ होने वाला है तुम्हें क्या लगता है इस ब्लैक फ्रीजा के बारे में क्या तुम्हें लगता है गोहान फ्रीजा को अरा सकता है जग गोजीटा ब्लू फ्रीजा को और आ सकता है कमेंट करके बताओ ऐसी और वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो मैं मिलता हूँ नेक्स वीडियो में तब तक के लिए गुड बाई झाल